देखो अच्छो आज हम आपको धड़ी के बारे बता रहा है किसके बारे में इसको इंगिस्ट बोलते हैं बाउच क्या बोलते हैं यह लिखा आओ समय जाने अपसर देखा कि आप लोग धड़ी नहीं देख पाते और नहीं बता पाते कि उसमें कितनी सुईया होती है और कौन अब बात आए कि कौन सी सुई क्या बता रही है अभी हमने प्रस्र पूछाता है कि बच्चा बता पाया वो भी बड़ा मुस्किल से सोच के कौन सी सुई क्या बता रही है एक होती है जो को यह वाइन है दिख रही है और एक सब से लंबी है दिख रही है सबको तो किससे छो क्या बताती है यह मिनिट की सुई होती है यह जोड़ती वीच वाली सुई बताती है हमारे लिए घंटा क्या बताती है और सक्षे लंगनी सुई हमें बताती है सिपिन क्या बताती है तारे बच्चों को समझ बागया और सबसे बड़ी बताती है जैसे यह कि इसमें तो सु़िया दिये जुँ कि यह तो तुम्हारी किसी एंट की और यह किसी है ठीस के गंटा की जबता मिनिप्टी और रेट कालर की तुम्हारी होते हैं एक दिन में 24 घंटे होती हैं कितने गंटे होते हैं तो 24 घंटे होती है बात समन्द बाइब अब आताई एक घंटे में कितने मिनट होते हैं एक घंटे में जोको वन आर आर का मतलब होता है गंटा एक घंटे में होते हैं साथ मिनट इतने होते हैं बच्चों साथ मिनट होते हैं एक दिन में चौविस घंटे होते हैं अच्छा अब एक मिनट में एक मिनट में साथ क्या होते हैं से कि अधिया है अब आता ही एक घंटे में कित्रे सेगंड आती हैं अगर कोई पूछ ले पाया लिए एक घंटे में मिनट की संध्या वन आर्थ आवर मानी क्या होता है घंटा बरावर देखो ताठ गुना साथ बरावर से किन अब इन्हें गुणा करेंगे तो हमारे पास आ जांगे ती हजार शेसो से किन अगर आप से क्वह पूछे कि एक घंटे में कितने सेगेंड होते हैं तो कितने होती हैं ऑन्हें सब्सक्राइब करना पड़ेगा एक घंटे में कितने सेकेंड और तीसरा है एक घंटे में कितने सेकेंड गोते हैं प्रस्ट आ सकते हैं पेपर में आते खाल एक छोड़ देगा सब्सक्राइब कर देगा अब तुम पीच में अइसे प्रसनाते में अच्छा अब यह समझे घड़ी में दो चीजह होती है एक एम होता है टाइम एक होता पी एम को होते हैं पूर्वाहन अब जिन्दी में और इसको बोलते हैं अपराहन अपराहन हुद्स इस राशी होती है एक यह दिखा जाता है तुम्हारी पेपर में यह आएगा लेकिए यह यह आएगा जा यह आएगा दढ़ा कर दिन एंटी मेरिडियन आणटी बो एनटी बीडियान यह बो पोस्ट यह अब कब से कब तो यह ताइम यह समझें अर्द रात्री मिड़नाइट अर्द रात्री का होता है आधी रात रात के बारा बजे से द्याज दुलो रात के बारा बजे से दिन के दुपएव रहे गाईए नुभ में से पहले तकका समय हमें साक क्या लिखा जाता यह यह जा आपकर अहले700 based अच्वर बज़नाइट अल्गन के 20 वारे तक क्या लिखती है यहां वारे अनीक्ति और दुपैड के बारा बजे से रात के बारा बजे से पहले तक कर समय लिखते हैं यह तो यह तो मालब क्या लगए लिखेंगे अप्लिया है सब्सक्राइब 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 लिखते हैं उसके लिए अच्छा दूसरी बात अब लेड़े में और हवाईजाज यात्रा जब करोवे कभी देवी में तो सब्सक्राइब यात्रा तो वक्कम कर पाते बच्चे एं जो बड़े आदि में जाते हो वहाईजाद में चलते हैं तो बहाँ पर रहारी कितने बच्टे हैं कि अब कैसे पाइब तुम्हारा रटा क्या है बारा तक का टाइम एक बज गया दो बज गया तीन बज गया दो तीन चार पांट शे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा है यह तो टाइम यह आता तो अब अब मालों ट्रेंग मगर्णाग में तुम्हारे टिकेट में लिखा है 22 बजे कितने बजे हैं वाजी लिखा होगा 22 बजे हैं तो कैसे लाजे लगाओगे 22 बजते नहीं तुम्हारी घड़ी में 22 बज नहीं रहे वहाई कौश ताइम तो ऐसे आनी कैसे निकालो तो माल जो आपटी घड़ी में लेवाली घड़ी में 25 बज़ा आप तुम्हें निकालना है अपनी वाली घड़ी में तुम्हारा लिख सब्क्राइब य हैं वाल्य घटाओं यह सब्सक्राइब कितने हैं ॥ अगर मालो यह बीच में लिखे रहे हैं ऐसे लिखाया है वाइस बज़े हैं वाइस बज़े हैं वाइस बज़े हैं आप तुम चक्रा जाओगे याद याद यह तो हमने कभी देखा ही नहीं है करोगे हमारी घड़ी में तो जाओगे तो मैं नहीं माने में तुक्ता बढ़ोगे इसमें से बारा सब मैंसे बारा घड़ाएंगे बारा घड़ा हो घिरो धी घिरो त्मक्ते बहुत है लिए दस बज़कर 30 इसके समझ मायीं और यह की यर्लाए गार भाज़के कितरे हो लाएं तो और टाइम आ जाएगा जो ताइम यानी बज रहा है जैसे इस समय नौ बचकर 30 मिन तो जो सीड़ा वाला हो गया अब मालों को तेज बज रहे हैं किसी घरी में अब को तेज बढ़ी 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 तो फट जाएगी बढ़ी करेगा या दिपार्चर करेगा अब तुम धबड़ा जाओ या इस कौन बचेंगे या वारी बता नहीं रही है तो इसमें से बाहरे घटाएगा पूरी यह पंद्रा को पंद्रा वंद्रा यह यह ज्यारे बचके कि यह ज्यारे बचके हमारे घड़ी में पंद्रे मिनट हो रहे हैं और वाई कि राज्माली और रोटी मिए घड़ी में कि तरह बचकर अब के समझ में आगया अब में घड़ी के वाद में थैंक्यू मैं